Netflix price science fiction movie कह सकते हो या एक Technology वाली मूवी कह सकते हो, एक मॉडर्न युग वाली मूवी कह सकते हो, जिसका नाम है बायोनिक। मुझे पता नहीं मैंने इस मूवी को क्यों देखा है, क्यों मैंने ये बकवास सहन किया है। खैर, सबसे पहले हम बात करेंगे इस मूवी की कहानी की। तकरीबन जो इस मूवी की लेंथ है वो एक घंटा पचास मिनट के आसपास रखी गई है। अब अगर इसकी कहानी की चर्चा करें तो एक ऐसा युग, एक ऐसा टाइम दिखाया गया है जहां पर जो पैरा एथलीट्स हैं उनका दबदबा आ गया है गेम्स में। गेम्स वो वीडियो गेम्स या इलेक्ट्रॉनिक्स गेम्स की बात नहीं कर रहा हूं, जो एथलीट्स खेलते हैं, पैरा एथलीट, एथलीट जो गेम खेलते हैं। आजकल गेम्स की बात करो तो बस वीडियो गेम की तरफ ही ध्यान चला जाता है। जो ये पैरा एथलीट है इनका दबदबा हो चुका है स्पोर्ट्स के अंदर, जस्ट because of एक ऐसी कंपनी आ गई है जो इनको रोबोटिक हाथ, रोबोटिक पैर दे रहे हैं, जिससे इनकी क्षमता जो एक आम इंसान है उससे दोगुनी या उससे भी ज्यादा हो गई है, जिससे वो सब चीजें कर पा रहे हैं जो एक आम इंसान नहीं कर पाता। मतलब एक आम इंसान जो एक एथलीट होता है वो कितना ही ज्यादा जंप कर पाएगा या कितनी ही तेज दौड़ पाएगा, लेकिन जो एक पैरा एथलीट है जिनके पास एक रोबोटिक पैर है वो ज्यादा ज्यादा हाई जंप कर पा रहे हैं, ज्यादा ज्यादा तेज दौड़ पा रहे हैं। अब लोगों को मजा आने लगा है कि भाई साहब नए नए रिकॉर्ड बनते जा रहे हैं, उन्हीं को देखने मजा आ रहा है। हर दिन रिकॉर्ड टूटते हुए देखते हैं, बहुत तेज जो है वो भागते हुए देखते हैं, ऊंची ऊंची छलांगे देखते हैं। अब जो नॉर्मल इंसान है वो सब चीजें नहीं कर पा रहा तो वो कहां से उनको देखेंगे यार। अब जिससे करके क्या हो रहा है कि भाई साहब जो नॉर्मल इंसान है उनकी जो एक नॉर्मल एथलीट है उनके करियर पे सवाल आ गए, उनके करियर सवाल के उनका करियर ही बर्बाद हो चुका है। अब कोई अपना हाथ तुड़वा रहा है, तुड़वा रहा है, तुड़वा रहा है, कोई अपना पैर तुड़वा रहा है, जिसके करके भाई साहब उनको ये जो रोबोटिक पैर या रोबोटिक हाथ लग जाए। अब यहां पर एक वर्ग ऐसा बन गया है जो इन Technology वाले लोगों से, यानी कि जो पैरा एथलीट्स हैं जिनके पास रोबोटिक हाथ है, रोबोटिक पैर है, इनसे नफरत करने लग गया है, क्योंकि भाई साहब उनकी रोजी रोटी छिन गई। तो ये इस मूवी की कहानी है। मतलब सुनने में तो काफी इंटरेस्टिंग लगेगी, लेकिन जब देखने जाओ तो भाई साहब खैर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें इसमें अच्छा क्या। देखो अच्छे के बारे में तो बस ये कह सकता हूं कि पांच से दस मिनट ये मूवी अच्छी है, जस्ट because of क्योंकि आप इसके अंदर कहानी को डेवलप होते हुए देखते हैं तो आपका इंटरेस्ट बनता है उसके अंदर। उसके बाद ये मूवी बोर करने लग जाती है, बहुत ज्यादा बोर करने लग जाती है। इसके जो वीएफएक्स है बहुत ज्यादा बिलो एवरेज या उस, उससे भी बहुत नीचे है, मतलब वो मजा ही नहीं आएगा, फील ही नहीं होगा कि यार ये वीएफएक्स जो है ये यूज भी कर रहे हैं। इसमें जो कहानी है वो भी इतनी कोई ज्यादा इंटरेस्टिंग हमें नहीं लगती है। बाकी जो इसके करेक्टर डेवलपमेंट है या फिर जो भी करेक्टर है उससे आप कनेक्ट नहीं हो पाते, वो सब फेक सी चीजें आपको लगने लगती हैं। और एक टाइम ऐसा आता है कि इसके अंदर सरप्राइज भी रखे जाते हैं, लेकिन एक ऐसा टाइम आ जाता है कि मूवी इतनी ज्यादा बोर करने लग जाती है कि आपको उन सरप्राइज से घंटा फर्क नहीं पड़ता कि जो मर्जी दिखा लो यार, ये बस खत्म हो जाए जल्दी से। हाँ, एक और अच्छी चीज जो मुझे इस मूवी के अंदर लगी वो ये कि आप इसको स्किप कर सकते हो, मतलब जो सीन आपको पसंद नहीं आए ऑब्वियसली उसको स्किप करो, आगे बढ़ो, जो मतलब आपको पसंद आए वो देख लो। मैंने भी इस मूवी को बस ऐसे ही देखा है, जल्दी जल्दी आगे देखा कि यार ये बोर कर रहा है सीन, मतलब मुझे ये मूवी टॉलरेट नहीं हो पा रही थी। अच्छी बात है ना, इसके अंदर स्किप का ऑप्शन रखा है। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि यार ये जो Netflix का ओटीटी प्लेटफॉर्म है वो पता नहीं ऐसे ऐसे कचरा मूवीज को कैसे उठा लेता है। और मतलब यार एक हम इसका सब्सक्रिप्शन खरीदते हैं, इतना महंगा सब्सक्रिप्शन इसका पड़ता है, फिर जाके हम ऐसी ऐसी मूवीज देख लेते हैं। रही सही कसर इस मूवी की एंडिंग कर देती है, वो बिना सर पैर की एंडिंग या फिर कहूं कि बिना हाथ पैर की एंडिंग जो है वो हमें देखने को मिलती है। यार वो सब चीजें बहुत ज्यादा एक कहूंगा कि इरिटेट करने वाली थी जो लास्ट में इस मूवी के देखने को मिलता है। कहानी में कुछ खास दम नहीं, करेक्टर डेवलपमेंट को ढंग के नहीं, वीएफएक्स इसमें सही नहीं। तो कुल मिलाकर देखो यार मेरी तरफ से तो इस मूवी को देना चाहूंगा one out of ten. Hindi dubbing की बात करूं तो हाँ ठीक है Hindi डबिंग, अब उसके ऊपर इतना फोकस नहीं गया क्योंकि यार कहानी ने इतना ज्यादा बोर कर दिया था। अगर आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो अच्छी बात है, आप अभी तक इस चीज से बचे हुए हो, आपका दिमाग अब तक सही काम कर रहा है। कोई और चीजें देख लो, पढ़ाई कर लो, वगैरह वगैरह चीजें कर लो, लेकिन इस मूवी से दूरी रहो। बाकी आपकी अपनी इच्छा, आपको देखना है तो आप बेशक देख सकते हो, मैं कौन होता हूँ रोकने वाला। बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।